El Camino a Breaking Bad movie. इस मूवी को मैं आज आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ। ये मूवी Breaking Bad का जो एंड होता है वहाँ से ही स्टार्ट हो जाती है। जैसे टॉड के गाड़ी में वहाँ से निकल चुका है जहाँ उसे कैदी रखा था। अब वो वहाँ से निकल कर पुलिस से बचते बचते डायरेक्टली skinny pete के घर आ जाता है। वो दरवाज़ा खटखटाता है तो skinny pete उसे पहचानता नहीं, क्योंकि jessie का हाल बहुत ही ख़राब होता है। फिर वो उसे अंदर लेता है। उसकी गाड़ी ड्राइवर में होती है तो उसे अंदर लेने के लिए jessie बोलता है। फिर वो सब उस गाड़ी को कवर वगैरह कर लेते हैं और jessie फिर खाना खाता है और सो जाता है। badger और skinny pete न्यूज़ देख रहे होते हैं। उन्हें पता चलता है कि किस तरह से वॉल्टर ने एक मशीन गन से सब लोगों को मार दिया। jessie की स्टोरी भी उन्हें पता चलती है कि उसे कैदी रखा था और उससे काम करवाते थे। jessie जब उठता है तो उसे लगता है कि अभी भी वो केज में है, क्योंकि जो कर्टन्स होते हैं वो केज की तरह उसे लग रहे होते हैं। तो डर के उठता है और badger और skinny pete पर वो गन रखता है। फिर वो अपने होश संभालता है। फिर badger और skinny pete उसे बोलते हैं कि तुम्हें अब नहा वगैरह लेना चाहिए। उसे कपड़े वगैरह देते हैं और फिर jessie नहाता है। नहाते वक्त जब वो टॉड के साथ था तो उसकी याद आती है। उसे वो पाइप के प्रेशर में नहलाते थे। उस पर बहुत सारे जुल्म उन्होंने किए होते हैं तो ये सब उसे याद आता है। jessie फिर शेविंग वगैरह कर कर फिर से पहले जैसा हो जाता है। skinny pete उससे पूछता है कि क्या अब तुम्हारे पास कोई प्लान है? jessie बोलता है कि हाँ, मेरे पास एक प्लान है। फिर वो स्क्रैप यार्ड वाले को कॉल करता है। उसने jessie की वैन स्क्रैप की होती है और एविडेंस मिटाने के लिए उसने एक जो मैग्नेट बनाया था, ये वही आदमी होता है। ये वहाँ आता है और गाड़ी को देखता है। वो गाड़ी को ले जाने वाला होता है। वो बोलता है कि ये मैं फ्री में कर दूंगा, क्योंकि उसने टीवी पर देखा होता है कि jessie के साथ क्या-क्या हुआ था। जब वो गाड़ी के पास जाता है तभी गाड़ी में जो ट्रैकर होता है, जिससे पुलिस को पता चलता है कि गाड़ी कहाँ है, वो ऑन हो जाता है। वो फिर डर जाता है और फिर वहाँ से भाग जाता है। फिर skinny pete बोलता है कि मैं तुम्हें हेल्प करूँगा। फिर skinny pete badger को उसकी गाड़ी की चाबी दे देता है। वो badger jessie की तरह ढूंढ कर कर skinny pete की गाड़ी वो बॉर्डर के पास लेकर जाने वाला होता है। badger की गाड़ी jessie को दे देते हैं और skinny pete उसके ड्राइवर में ही उस गाड़ी को रखता है जो jessie ने लाई हुई होती है। यानी कि अगर पुलिस ढूंढेंगे तो skinny pete की गाड़ी ढूंढेंगे। वो पुलिस को बताएगा कि jessie उसकी गाड़ी लेकर चला गया है और फिर वो उस गाड़ी को ढूंढते रह जाएंगे और jessie भाग सकता है। ये उसका प्लान होता है। jessie जाते वक्त skinny pete से सवाल पूछता है कि क्यों तुम मुझे इतनी हेल्प कर रहे हो। skinny pete बोलता है कि तुम मेरे हीरो हो। फिर jessie वहाँ से निकल जाता है। अभी भी पुलिस आसपास ही होती है और उनसे डर डर कर छिप छिप कर वो वहाँ से निकलता है। फिर उसे एक फ्लैशबैक याद आता है वो केज में होता है और टॉड उससे मिलने आता है। टॉड उससे बोलता है कि मेरे अंकल और वो अब सब वीकेंड के लिए बाहर है, तो हम दोनों ही यहाँ रहने वाले हैं, इसलिए वो उसे ऊपर बुला लेता है। वो बोलता है अगर तुम बिहेव करोगे तो हम अच्छे से वीकेंड स्पेंड कर सकते हैं, मुझे कुछ काम है तो तुम्हें मुझे हेल्प करनी है। jessie उसे बहुत ही डर्टी लगता है तो वो उसे बोलता है कि मुझे तुम्हें अच्छा साफ़ करना चाहिए, नेक्स्ट टाइम से मैं तुम्हें अच्छे से साफ़ करूँगा। फिर टॉड उसे अपने अपार्टमेंट में ले जाता है। टॉड की जो कार होती है उसका रूफटॉप उसे अकेले नहीं लग रहा होता, तो इसलिए वो jessie की हेल्प लेता है। वो दोनों उसे उठाते हैं और उसके गाड़ी पर वो लगा देते हैं। jessie बोलता है कि इसके लिए कि तुम्हें मेरी हेल्प चाहिए थी क्या? तो टॉड बोलता है कि हमें और एक काम है। फिर फिर से प्रेजेंट में मूवी आती है और हमें दिखता है कि jessie टॉड के अपार्टमेंट पर ही आ गया है। वो ऊपर जाता है और टॉड का अपार्टमेंट सील होता है। वहाँ टॉड का एक नेबर भी होता है। वो नेबर पहले आर्मी में होता था, पर वो अब घर में ही रहता है, पर वो बहुत ही नोजी नेबर होता है, यानी कि वो सब जगह नज़र रखता है। तो jessie उससे छुप छुप कर अंदर आ जाता है। फिर से फ्लैशबैक में हम आते हैं, jessie उस नेबर को डोर होल से देख रहा होता है। टॉड भी उससे बात करता है और घर में आ जाता है। टॉड फिर उसे बोलता है कि अच्छा है कि उसने तुम्हें नहीं देखा, वरना मुझे उसे भी मारना पड़ता। टॉड उसके घर के बारे में बोलता है कि बहुत ही पेल लग रहा है। तो jessie बोलता है कि हमें पेंट करना है क्या, इसलिए तुमने मुझे यहाँ बुलाया है? फिर टॉड उसे किचन में लेके जाता है। किचन में jessie देखता है कि उसकी जो मेड होती है उसका मर्डर टॉड ने किया होता है और उसकी डेड बॉडी वहाँ पड़ी होती है। jessie फिर उसे कारपेट में रोल करने के लिए हेल्प करता है। jessie उससे पूछता है कि इसने क्या किया था। टॉड बोलता है कि इसने मेरे पैसों को ढूंढ लिया था। उसने अपने पैसे इंसाइक्लोपीडिया में रखे हुए होते हैं। हर अल्फ़ाबेट के उसके पास बुक्स होते हैं और हर बुक में उसने होल बनाकर उस पैसों को रखा हुआ होता है। फिर jessie पूछता है कि क्या उसने तुम्हारे पैसे चुराए थे? तो वो बोलता है कि उसने मुझे कुछ भी नहीं किया था, पर उसने उसे ढूंढ लिए और मेरे अंकल बोलते हैं कि किसी को भी तुम्हारे पैसे नहीं मिलने चाहिए, वो किसी को बता देती, इसलिए मैंने उसे मार दिया। इन्हीं पैसों को ढूंढने के लिए jessie टॉड के अपार्टमेंट में आया हुआ होता है। टॉड ने बहुत ही केयरफुली उसे अब छिपाए होते हैं, यानी किसी को भी पता ना चले। फिर से प्रेजेंट में मूवी आती है और jessie हमें पूरे अपार्टमेंट में ढूंढता हुआ दिखता है। वो बहुत सारी चीज़ों को ढूंढ रहा होता है पर भी उसे कहीं नहीं मिल रहा होता। फिर वो खिड़की से देखता है कि नेबर के अपार्टमेंट में जो टीवी चल रहा होता है उस पर उसके पेरेंट्स आए हुए होते हैं। वो फिर टीवी ऑन करता है और सुनता है उसके पेरेंट्स उसे मैसेज दे रहे होते हैं कि तुम जहाँ भी हो तुम घर वापस आ जाओ। फिर से फ्लैशबैक में हमें दिखता है कि jessie ऊपर से वो डेड डेड बॉडी को फेंकता है। टॉड फिर उसकी गाड़ी में El Camino में उस बॉडी को रखता है। jessie को भी वही उस बॉडी के साथ सोकर जाना पड़ता है। फिर वो दोनों डेजर्ट में जाते हैं। वो डेजर्ट में वो गड्ढा खोदते हैं, jessie को ही खोदना पड़ता है और वह उसे गाड़ देते हैं। वो फिर बैठे हुए होते हैं और टॉड एक यूलॉजी देता है। फिर टॉड को एक सिगरेट चाहिए होती है तो jessie को बोलता है कि कार के कंपार्टमेंट में एक सिगरेट है वो मुझे ला कर दो। पर वहाँ गन भी होती है, jessie उस गन को उठा लेता है।
टॉड डर जाता है, पर टॉड उसे बोलता है कि मुझे लगा था कि तुम बिहेव करने वाले हो, मैं तुम्हारे लिए एक पिज़्ज़ा भी लेने वाला था, तुम्हें कौन सा पिज़्ज़ा अच्छा लगता है? उसे वो कुत्ते की तरह ट्रीट करता है। jessie का उतना करेज नहीं होता कि वो उसे मार सके, तो jessie फिर वो गन उसे दे देता है। jessie सब पैसे ढूंढकर हार मान लेता है, तभी उसे फ्रिज देखता है। फ्रिज की पट्टी वो निकाल रहा होता है, तभी उसे एक गड्ढी निकलते हुए दिखती है। उसे अब पैसे मिल चुके होते हैं, पर तभी डोर खटखटाने का आवाज़ वह उसे आता है। उस डोर से दो पुलिस आते हैं। jessie फिर से उस पैसों को कवर कर कर वही छिप जाता है। वो एक्चुअल में पुलिस नहीं होते, तो वो डिस्गाइज किए हुए दो बंदे होते हैं। वो पूरे घर को छान रहे होते हैं और jessie वहाँ छिपा होता है, तो एक उसे ढूंढ लेता है। तो jessie उसे गन लगाता है और शांत रहने को बोलता है। jessie को लग रहा होता है कि ये दो पुलिस ऑफिसर हैं, तो दूसरों को भी वहाँ बुलाता है। फिर वो दूसरा आदमी बोलता है कि अगर तुमने मेरे पार्टनर को मारा तो यहाँ बहुत सारे पुलिस ऑफिसर हैं, तुम कभी भी यहाँ से ज़िंदा नहीं बचोगे, तुम्हारे पास कोई भी चॉइस नहीं है। तो jessie फिर सरेंडर करने के लिए राज़ी होता है, पर वो उसे एक प्लास्टिक के हैंडकफ से बांधते हैं। jessie पूछता है कि तुम्हारे पास एक्चुअल हैंडकफ नहीं है क्या? तो उसे पता चलता है कि वो फेक पुलिस है। और पे फिर वही नेबर नॉक करता है। उसमें से एक आदमी जाता है और उससे पूछता है कि क्या हुआ। तो नेबर बोलता है कि यहाँ जो रहता था टॉड, तो उसने मुझे एक नोट दी थी, उस नोट में तुम्हारे लिए कुछ इम्पोर्टेंट हो सकता है, इसलिए वो उसे वो नोट दिखाना चाहता है। वो उसे अपने अपार्टमेंट में ले जाता है। फिर jessie उस दूसरे आदमी को बोलता है कि तुम अगर इस पैसों को ढूंढने चाहो तो तुम्हें कभी भी नहीं मिलेंगे। ये पैसे कहाँ है ये मुझे पता है, अगर तुम मान जाओ कि हम पैसे स्प्लिट करेंगे तो मैं तुम्हें पैसे ढूंढ कर दे दूंगा। फिर jessie उन पैसों को ढूंढता है, एक प्लास्टिक बैग लेता है और उसमें वो रख रहा होता है। फिर वो आदमी बोलता है कि तुम्हें क्या लगता है कि तुम यहाँ से ज़िंदा चले जाओगे अगर तुमने पैसों को टच किया? jessie बोलता है कि तुम्हें अगर मुझे मारना है तो तुम मार सकते हो, पर मैं पैसे लिए बिना यहाँ से नहीं जा रहा। तुमने अगर यहाँ गोली चलाई तो उस ओल्ड मैन को भी तुम्हें मारना पड़ेगा, यानी कि नेबर को भी उन्हें मारना पड़ेगा। पूरे बिल्डिंग में विटनेसेस भी तुम छोड़कर जा सकते हो, यानी कि तुम पकड़े जाओगे। ये इतना बड़ा रिस्क तुम नहीं ले सकते। फिर वो jessie को पैसे लेने देता है। jessie हाफ पैसे ले रहा होता है, वो बोलता है कि तुम वन थर्टी पैसे ले सकते हो। फिर वो दोनों नीचे आ जाते हैं। jessie जब कार में बैठता है तब उसे दिखता है कि वो जो दो लोग हैं वो एक वेल्डिंग की गाड़ी में आए हुए होते हैं। वो उसे पहचान लेता है। वो आदमी उसे बोलता है कि मैं सोच ही रहा था कि तुम मुझे कब पहचानोगे, पर jessie वहाँ से निकल जाता है। उसने वैक्यूम क्लीनर का पता निकाला होता है। ये वैक्यूम क्लीनर की जो शॉप होती है ये वही शॉप होती है जहाँ का आदमी लोगों को गायब करता है, यानी कि न्यू आइडेंटिटी देकर वो दूसरे कंट्री में उन्हें लेकर जाता है। वॉल्टर और सॉल को इसने गायब होने में मदद की होती है। jessie फिर उसकी वैन वहाँ बाहर देखता है। jessie को पता चल जाता है कि यही वैक्यूम क्लीनर का शॉप है। फिर वो अंदर जाता है, वहाँ ऑलरेडी एक कस्टमर होती है। उस कस्टमर जाने का ही वो वेट करता है, फिर वो डोर बंद कर लेता है। जैसे उस आदमी से बोलता है कि मुझे मैक्स प्रो चाहिए, वैक्यूम क्लीनर चाहिए, उसे एग्जैक्ट कीवर्ड पता नहीं होते जिससे उसका वो प्लान एक्टिवेट होने वाला होता है। jessie बोलता है कि मुझे पता है कि वो तुम ही हो। वो डिनाई कर रहा होता है कि मुझे पता नहीं कि तुम क्या बात कर रहे हो। jessie फिर उसे बोलता है कि मैंने तुम्हारी मिनी वैन देखी थी, तुम जब मुझे लेने आए थे तो तुम्हारी यही मिनी वैन थी और यही बाहर खड़ी है, तो तुम ही वही हो जो लोगों को गायब करते हो। फिर jessie अपने पैसे निकालता है और उस पर रख देता है। 125 के वो उसे देता है। फिर वो आदमी बोलता है कि लास्ट टाइम तुम जब नहीं आए थे उसके ये पैसे हैं, तुम्हें और डबल पे मुझे करना पड़ेगा। jessie फिर सब पैसे निकालता है और वहाँ रख रहा होता है, पर उसके पास कंप्लीट पैसे नहीं होते। वो बहुत अपनी जेब से वगैरह सब पैसे निकालता है, फिर भी उसको एटीन हंड्रेड डॉलर्स कम लग रहे होते हैं। jessie बोलता है कि इतने से पैसों के लिए तुम क्या मुझे यही छोड़ दोगे? वो बोलता है कि हाँ, मुझे पूरे पैसे चाहिए। jessie वहाँ से जा नहीं रहा होता तो वो उसे धमकी देता है कि मैं पुलिस को कॉल करूँगा। jessie फिर भी नहीं मानता तो वो पुलिस को कॉल कर देता है। jessie फिगर आउट करता है कि उसने एक फेक कॉल किया होगा। jessie उसे बोलता है कि तुम्हारे पास बहुत सारा लूज़ करने को है, अगर पुलिस को पता चला कि मैं इतने सारे पैसे लेकर तुम्हारे पास आया था तो तुम भी ट्रबल में आ सकते हो, ये शॉप वगैरह सब तुम लूज़ कर सकते हो। तुमने पुलिस को कॉल ही नहीं किया था। जब पुलिस को कॉल करते हो तो वो लेडी तुमसे हमेशा लाइन पर रहने के लिए बोलती है। जब तक पुलिस नहीं आ जाती तब तक तुम्हें लाइन ऑन रखनी होती है। अगर तुमने फ़ोन काट भी दिया फिर भी वो तुम्हें फिर से कॉल करते हैं। जिसके पीछे से हमें पुलिस कार आती हुई दिखती है, उसने एक्चुअल में पुलिस को कॉल किया होता है। फिर jessie वहाँ से भाग जाता है और वो उसके लिए कवर करता है। jessie फिर कार से उसे कॉल करता है। वो बोलता है कि अगर मैं पूरे पैसे लेकर आऊँ तो क्या तुम मुझे हेल्प करोगे? तो हाँ बोलता है कि हाँ, मैं तुम्हें हेल्प कर सकता हूँ। फिर jessie हमें अपने घर के बाहर बैठा हुआ दिखता है। वो अपने पेरेंट्स को कॉल करता है कि तुम्हें पता है कि एक लेक था जहाँ हम हमेशा जाया करते थे, क्या तुम हम मुझे वहाँ लेने के लिए आ सकते हो? फिर उसके पेरेंट्स उसे लेने के लिए आ रहे होते हैं। jessie फ़ोन पर यह भी बताता है कि तुम अच्छे पेरेंट्स थे, ये तुम पर कुछ भी नहीं है जैसे मैं बन गया, ये सब बुरे काम मैंने किए हैं, ये तुम्हारी वजह से नहीं किए, तुम्हारी पेरेंटिंग बहुत ही अच्छी थी। जब वो दोनों घर से बाहर निकल जाते हैं और वहाँ जाने के लिए रेडी होते हैं तब jessie बैक डोर से उनके घर में आ जाता है। उनका जो लॉकर होता है उस लॉकर से उन्हें उसे दो गन्स मिलती है। फिर वो उस वेल्डिंग के शॉप में आ जाता है। वेल्डिंग के शॉप में जब वो आता है वहाँ बहुत सारे लोग होते हैं। उन्होंने बहुत सारे हुकर्स वगैरह भी मंगवाई हुई होती है। तो jessie वहाँ वेट कर रहा होता है, जब सब वहाँ से चले जाएंगे तब वो वेल्डिंग वाले के पास जाने वाला होता है जिसके पास बहुत सारे पैसे होते हैं। jessie फिर फ्लैशबैक में याद कर रहा होता है, ये जो वेल्डिंग वाला होता है इसने ही jessie के लिए लैब सेटअप किया होता है। लैब यानी कि उसमें जो चेन्स वगैरह होती है और वो ऊपर का जो रॉड होता है वो इस वेल्डिंग वाले ने ही क्रिएट किया होता है। टॉड के साथ उसका फ्रेंड जो होता है वो उस वेल्डिंग वाले को बोल रहा होता है कि तुम्हें और एक रॉड डालना चाहिए। jessie को वहाँ वो रखने वाले होते हैं तो इसलिए वो टूटे ना, इसलिए वो उसे बोल रहा होता है। पर वो वेल्डिंग वाला उसे बोलता है कि कुछ भी कर लो पर ये टूटेगा नहीं। फिर इस पर उनकी बेट लग जाती है। फिर वो jessie को लाते हैं और jessie को पीछे आगे होने को बोलते हैं। वो उसे भाग भाग कर जाने को बोलते हैं और उसे तोड़ने के लिए बोलते हैं। उसे स्लेव की तरह ट्रीट किया जाता है और वो वेल्डिंग वाला भी वहाँ होता है पर वो कुछ भी नहीं बोलता, इसलिए उसे वो वेल्डिंग वाला याद होता है। फिर जब सब हुकर्स वगैरह वहाँ से चली जाती है तब jessie फिर से अंदर जाता है। वो अंदर जाकर उस वेल्डिंग वाले से बोलता है कि मुझे पैसे ज़रा कम पड़ रहे हैं, मुझे और एटीन हंड्रेड डॉलर्स चाहिए। तो वेल्डिंग वाला उसे बोलता है कि ये तुम कैसे करने वाले हो, यहाँ हम पांच लोग हैं और तुम अकेले हो, तुम यहाँ से ज़िंदा बचकर नहीं जा सकते अगर तुमने कुछ उल्टा सीधा किया। फिर वो उसके छोटी सी गन देखता है, वो उस पर हंसता है और बोलता है ये तुमने कहाँ से लाई। फिर वो उसे एक डील देता है कि हम दोनों एक गन फाइट करेंगे, यानी कि एक साथ वो गन ड्रॉ करेंगे और जो मर गया उसके पैसे दूसरे के हो जाने वाले होते हैं। तो jessie उसके पैसों की लोकेशन बताता है और वो अपने पैसों की लोकेशन बताता है। वेल्डिंग वाले का जो पार्टनर होता है वो उसे ना बोल रहा होता है पर वो अपने पार्टनर को शांत रहने के लिए बोलता है। फिर वो दोनों आमने सामने आ जाते हैं। jessie के पास दो गन्स होती है, उसके पॉकेट में ऑलरेडी एक गन होती है और दूसरी गन वो ड्रॉ करने वाला होता है। पर जब वो वेल्डिंग वाला अपनी गन पर हाथ रखता है तभी jessie पॉकेट में उसकी जो गन होती है उससे उसे मार देता है। वेल्डिंग वाले का जो पार्टनर होता है उसे भी वो मार देता है। वो जो दूसरे तीन लोग होते हैं वो वर्किंग क्लास आदमी होते हैं, यानी वो किसी को मार भी नहीं सकते, वो सिर्फ वेल्डिंग वाले के फ्रेंड होते हैं। वो सब डरे हुए होते हैं तो jessie उन सबसे उनके ड्राइविंग लाइसेंस मांगता है। वो अपने यहाँ रख लेता है और उनको बोलता है मुझे तुम्हारा एड्रेस मालूम है और मैं तुम्हें तुम्हारे घर आकर मार दूंगा। फिर वो सारे पैसे लेता है और उस जगह को वो एक्सप्लोड कर देता है। अब नेक्स्ट सीन आता है। ये जो सीन है ये और एक बड़े फ्लैशबैक का है। Breaking Bad में हमने देखा था कि एक बार jessie और वॉल्टर की वैन ख़राब हो जाती है, यानी कि वो चालू ही नहीं होती। वो डेजर्ट में होते हैं और उनके पास कोई भी ऑप्शन नहीं होता, बहुत सारा ट्राई करते हैं पर लास्ट में उनकी गाड़ी तब स्टार्ट हो जाती है। वह jessie वॉल्टर को पहले बोला हुआ होता है कि हमें ब्रेक लेना चाहिए और हम मोटेल पे जाएंगे। वैन स्टार्ट होने के बाद उस मोटेल पर वो आते हैं। jessie नहाता है और जेन को भी कॉल करता है। ये जेन के साथ अच्छा सा मोमेंट वो वहाँ स्पेंड करता है। फिर वो नहा धोकर वॉल्टर के साथ नीचे आता है। वो दोनों बहुत सारा ब्रेकफास्ट कर रहे होते हैं। jessie अब हेल्दी खाना खा रहा होता है क्योंकि वैन में सब अनहेल्दी ही वो खाना उसने लाया हुआ होता है और वॉल्टर उसे उस पर डांट रहा होता है, तो अब वो सब हेल्दी खा रहा होता है। वॉल्टर को चिंता हो रही होती है कि उन्होंने बहुत सारा अब तो कुक किया है पर अब इसको बाय कौन करेगा? वॉल्टर का डायग्नोसिस बाकी होता है और उसे लग रहा होता है कि वो कैंसर से जल्दी मरने वाला है, इसलिए वो डर रहा होता है। jessie उसे समझाता है कि जब ये मैं सेल करूँगा तो तुम्हारे फैमिली के लिए मैं पूरे पैसे दे दूँगा, तुम्हें वरी करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। वॉल्टर फिर jessie से पूछता है कि तुम पैसों के साथ क्या करोगे? वॉल्टर फिर jessie से पूछता है कि तुम पैसों के साथ क्या करोगे? वो jessie को सजेस्ट करता है कि वो कॉलेज जाए। jessie ना बोल रहा होता है, पर वे उसे पूछता है कि अगर तुम कॉलेज गए तो क्या सीखोगे? jessie बोलता है कि मैं स्पोर्ट्स मेडिसिन सीखूंगा। वॉल्टर को आइडिया अच्छा नहीं लगता और वो उसे सजेस्ट करता है कि तुम्हें बिजनेस स्कूल जाना चाहिए, तुम्हें बहुत सारा एक्सपीरियंस भी अब आ चुका है मैथ सेल करके, तो तुम वहाँ बहुत ही अच्छे आगे जा सकते हो। jessie को भी ये आइडिया अच्छा लगता है। यही ये फ्लैशबैक का सीन खत्म हुए हमें दिखता है। फिर jessie अब नई कंट्री में आ चुका है। ये कंट्री अलास्का होती है। माइक की और उसकी बातचीत मूवी के फर्स्ट में हमें दिखी थी। उसमें माइक से वो पूछ रहा होता है कि अगर तुमने फिर से तुम्हें चांस मिला तो तुम कहाँ जाओगे, यानी कि अगर वो jessie की एज का हुआ तो माइक कहाँ जाएगा, ऐसा jessie उसे पूछ रहा होता है। माइक बोलता है कि मैं अलास्का जाऊँगा। तो इसलिए jessie ने चूज़ किया होता है कि अब वो अलास्का जाने वाला है और वो वहाँ पहुँच जाता है। आइडेंटिटी चेंज करने वाला आदमी उसे सब उसकी आइडेंटिटी, सोशल सिक्योरिटी नंबर, नया नाम और उसकी मदर, उसके फादर, सब हिस्ट्री उसे दे देता है। फिर jessie उसे एक लेटर देता है, वो ब्रॉक के लिए लेटर होता है, उसमें एक प्रॉपर अपोलॉजी होती है ब्रॉक के लिए, वो उसे वो सेंड करने के लिए बोलता है। ये जो लेटर वो सेंड करने वाला होता है ये भी अलग कंट्री से सेंड करने वाला होता है, यानी पुलिस को jessie कभी भी ना मिले। वो jessie को बोलता है कि बहुत ही कम लोगों को अपनी लाइफ फिर से स्टार्ट करने का चांस मिलता है, तो तुम अब अच्छे से अपनी लाइफ जियो। फिर jessie गाड़ी लेकर आगे हमें चलता हुआ दिखता है। फिर jessie को याद आ रहा होता है जब वो गाड़ी में जेन के साथ होता है। वो जेन को बोल रहा होता है कि तुम जब बता रही थी कि तुम्हें यूनिवर्स जहाँ लेकर जाए वहाँ जाना चाहिए, वो बहुत ही अच्छा है। फिर नेक्स्ट सीन में हमें दिखता है कि जेन उसे बोल रही होती है कि मैंने जो तुम्हें बताया था कि यूनिवर्स तुम्हें जहाँ लेकर जाए तो वहाँ तुम्हें जाना चाहिए, ये बहुत ही घटिया सोच है। जेन उसे बोलती है कि मैंने हमेशा मेरी लाइफ में ऐसा ही किया है, पर इससे बहुत ही बैड डिसीजंस हम लेते हैं। हमें हमेशा हमारे खुद के डिसीजन लेने चाहिए, हमें हमारे डेस्टिनी खुद लिखनी चाहिए। तो अब jessie अपनी डेस्टिनी खुद लिखने वाला होता है। फिर एक लॉन्ग शॉट आता है और अकेला ही वो अपना रास्ता बनाते हुए हमें दिखता है। jessie पूरी लाइफ में बहुत सारे डिसीजन लोगों के मैनिपुलेशन में ही आकर कर रहा होता है। जेन भी उसे मैनिपुलेट करती है वॉल्टर के पैसे लेने के लिए, वॉल्टर भी उसे मैनिपुलेट करता है कुकिंग करने के लिए। पीयर प्रेशर्स या कुछ ऐसा हुआ होगा इसलिए उसने ड्रग्स का लत उसे लगी थी। तो बहुत सारी चीज़ें उसने बैड डिसीजंस अपने लाइफ में लिए होते हैं लोगों के कहने पर। तो अब अपना रास्ता वो खुद बना रहा है। इस मैसेज के साथ ये मूवी एंड हो जाती है।